सबसे महत्पून बात, देखे जो आपका exam का जो कह रहे हैं, आप लोग pattern बदल गया, EVS के अंदर जो नए question देखने को मिले हैं, तो वो नए question कहां से देखने को मिल रहे हैं, और कहां से आपको मिलेंगे, और free में आपको मिलेंगे, उसका solution मैंने ढूंड लिया है, और वो ची पर के अंदर NCRT से पूछे गए, बट कुछ question आपके नए भी पूछे गए, और जैसे कल जीन बच्चों का exam था, वहाँ पर तो कई question आपके out of the box पूछे गए, out of the syllabus पूछे गए, अब ये जो out of the syllabus आपके question पूछे गए, ये कहां से पूछे गए, क्योंकि यार मैं भी कल CBS वाले पूछ कास रही है, क्योंकि मैं जो तयारी करा रहा था तीन महिने से, मैं 140 प्लस की तयारी करा रहा था, अब मेरा भी दिमाग खराब हो गया, क्यार ये नए-ने question पूछ रहा है, इस हिसाब से अगर 15 में से अगर ये 10-15 नंबर ऐसे पूछने लग जाएगा, त्यार सांस्कृतिक विविदिता में एकता के नाम से ये पूरी की पूरी एक किताब है, NCRT वालों की किताब है, तो इसमें से कई सारे question देखने को मिले, पूरे question देखने को नहीं मिले, कि इसमें से पूरे question देखने को मिल जाए, इसमें जो हमारे state है, जो इसके अंदर हमारे state है आप लोग बुंदेल खंड पढ़ते हो या किसी state की, विश्जश था के बारे मों पढ़ते हो या उसकी, जैसे साडियो वगरा के question पढ़ते हो, तो ऐसे question देखने को मिले, बट सारे देखने को नहीं मिले, ठीक है, तो ये इस चीज को हमने पढ़ा रात बैट कर इस वाली कित आपको, बड़ा किताब थी, बड़े इसके पेज थे, तो हमने इस चीज को highlight कर लिया, रात इस किताब को पढ़कर, अब इस किताब के अंदर जितने में पोईंट है, जितने topic है, आज हमने इसको complete कर लिया, अब इस पर टाइपिंग का काम चल लात है, और टाइपिंग का काम मेरे ख्याल से कल साम तक complete हो जाएगा और कल साम तक complete होकर कल में इसके ओपर जितना इसके अंदर main material है कल में इसके ओपर एक detail में वीडियो बना दूँगा उस वीडियो को आप लोग देख लेना इसके अंदर जो नए question cbsc वाले पूछ रहे है वो सभी के सभी आप लोगों को मैं वीडियो के माददम से देदूगा और उसकी एक pdf बनाकर मैं आपको pdf देदूगा जिसको आप लोग फिरी में जाकर download कर सकते हो क्योंकि देखे आपके पास अब इतना time नहीं है इतनी बड़ी किताब को आप लोग पढ़ने बैठोगे फिर उसके notes बनाओगे और तब जाके उसको याद करोगे तो यह काम आप लोग जिम्मेदारी मेरे उपर छोड़ दो यह काम मैंने कर दिया है राद भर हम लोग ने इसके पढ़ाय करी उसके उपर highlight करा अब typing का काम हमने शुरू कर दिया है सिर्फ आपको क्या काम करना है वीडियो के अंदर इसको पढ़न ने कर दो कहां बट मैंने क्या था सारे समय नहीं देखने को मिल रही है जो जो इस्टेट की विषेसता है वो यहांसे देखने को मिल रही है अब क्या होगम जो बाधी के QeSQ देखने को मिल गया ठा कि उसको कितने degrees सल्टस पर उसको गर्म किया जाता है ऐसा question देखने को मिलिया जैसे last time पे करकर रेखा कहा से गुजरती है तो ये question कहा से देखने को मिलेंगे ये question देखने को मिलेंगे आपको मेरी UPTED की EVS की marathon class से मैंने बार बार आपको अपनी वीडियो में कहा हुआ है कि मेरी UPTED की EVS की marathon class मैंने बनाई विये unit 1, 1st, 2nd, 3rd, 4th क देख लेना उससे आपका पूरा का पूरा काम complete हो जाएगा तो दूसरा काम आपको मेरी ये marathon class देखनी है मैंने playlist में बनाई विये दूसरा काम यह हो गया और तीसरा और चोथा काम तो आपको NCRT हरालत में पढ़नी है सबसे पहला काम आपको NCRT हरालत में पढ़नी है ये मे मेरी marathon class आपको देखनी है आज देखो paper NCRT सा है और NCRT से maximum paper आपका आना है और पैड़ागोजी गले पैड़ागोजी वाली marathon class आपको देखनी है तो ये solution हो जाएगा आपके EVS का solution हो जाएगा मेरा दिमाग खराब हो गया कल का paper देखकर कल बच्चे ये कह रही थे कि सार हमा पूछे जा रहे है और राती उसको पढ़ा highlight करा और उसके ओपर typing का काम सुरू कर दिया अब आपको कुछ ही नहीं करना है जो काम करना है अब मैं करूँगा और कल में वीडियो बनाकर डाल दूँगा और उसकी PDF आपको मैं दे दूँगा उस PDF को आप लोग पढ़ लेना सा जो नए question आपको देखने को मिले उसका solution मैंने आपको बता दिया इस किताब से जो state से सम्मंदित question आपके पूछे जा रहे है ठीक है यह easiest की ही आपकी NCRT की किताब है तो यहां से आपके question पूछे जा रहे है यह out of the syllabus आपके question नहीं है कुछ question जो आपके out of the syllabus पूछे जा रह है और पैड़ा को जी के लिए यह देख लेना आप लोग ठीक है आई यह आप लोग मेरी बात को समझी गए होंगे जो आपका EBS का जो section है वो आपका complete हो गया होगा ठीक